किसान वाईयो नमस्कार मैं हूँ दसरताकर आप देख रहे हैं डी फार्मिंग यूटूब चेनल अधिकतर सेत्रों में धान की वसल में बाल्या निकलना प्रारंब हो चुकी है जब दान में बाल्याना सुरू हो जाती है तो इस समय आपको दान में मुख्य रूप से चार बड़ी गलतियां कभी नहीं करना है अधिकतर किसान दान में ये गलतियां करते हैं जिससे बाल्यों में दानों का बराव अच्छी तरह से नहीं हो पाता है बालियों की लंबाई भी नहीं बढ़ती है और हमारा उत्पादन कम होता है इस वीडियो में मुख्य रूप से आपको मैं चार ऐसी गलतियां बताऊंगा जिनको अगर आप नहीं करते हैं तो निशित तोर पर आप अपने धान से अच्छा उत्पादन ले सकते हैं कम्पलीटली पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को बीना एसकीप किये आखिर तक जरूर देखें चेनल पर नए हो चेनल को सब्सक्राइब करें पास में जो गंटी है उसे जरूर चालू करें ताकि आपको हमारी हर एक नए वीडियो का नोटिपेकरिशन तुरंत मिल सके दान में बाल्या निकलते समय किसान बड़ी गलती करते हैं कि दान में फंगिसाइट का पर्योग ना करना जैसे की किसान भाईयो धान में कहीं परकार के फंगिसेट जनित रोग जैसे की धान में बलाश्ट रोग जुलसा रोग लीब बलाइट आदी परकार की फंगस जनित रोगों का परकोब देखा जाता है इनका असर धान में बाले आते समय ज़्यादा होता है अगर आप धान में समय से फंगी सैट का पुर्योग कर लेते हैं तो ये बिमारिया आपकी वसल में नहीं आती हैं अगर आपकी वसल में फंगस का परकौब दिकाई दे तो आप बाले आने से पहले ही फंगी सैट का परियोग कर लें फंगी सैट के लिए अलग से चेनल पर वीडियो आने वाला है उसको आप देख सकते हैं इसके बाद दूसरी घलती किसान करते हैं कीट ना सक का परियोग ना करना किसान भाईयो धान में बाले आते समय बहुत से कीटों का परकौब धान की वसल में देखा जाता है जो की फल को भी काफी जड़ा नुकसान पहुँचाते हैं पोदे को रोग मुक्त बन रोग गरस्त बना देते हैं जिससे पोदा अपना वीकास अच्छी तरह से नहीं कर पाता है जिससे धान में बालियों की लंबाई भी नहीं बढ़ती हैं उनमें दानों का वराव भी अच्छी तरह से नहीं होता है इसके लिए आप समय से धान में कीट नसक का फर्योग कर सकते हैं मार्केट में धान के लिए परमुक रूप से कई परकार के कीट नसक आते हैं आपके यहाँ पर जो भी कीट नसक सस्ता उपलब्द हो जाता है उस कीट नसक का परियोग आप धान में समय से कर लें इसके बाद तीसरी गलती किसान वाईयों आपको धान में पानी का बराव रखना है कहने से मेरा मतलब है कि जब दान में बालिया निकलना सुरू होती है उस समय आप अगर बारिस नहीं हो रही हैं तो दान में सीचाई कर दे जिससे दानों का बराव अच्छी तरह से होगा बहुत से किसान बालिया निकलते समय दान में खेत में नमी नहीं बनाये रखते हैं जिससे बालियों का आकार भी नहीं बढ़ पाता है दानों का अची तरह से बराव भी नहीं हो पाता है जब दान में बालिया निकल रही हैं तो आप उस समय खेत में नमी बनाये रखे बारिस नहीं हो रही हैं तो आप समय से सिचाई करें इसके बाद चोती गलती किसान करते हैं पोटास का पर्योग नहीं करना जब दान में बालया निकलना सुरू होती है उस समय आप दान में NPK 0050 का पर्योग एक किलो ग्राम प्रती एकड की दर से कर सकते हैं जिसके कारण आपके दान में पोटास की पूरती हो जाएगी पोटास आपके दान में दानों का बराव अच्छी तरह से करोएगा साथ ही दान लंबी बनेंगी और हमारा उत्पादन बढ़ेगा तो आप दान में पोटास का पर्योग भी जरूर करें अगर यह चार गलतिया किसान नहीं करते हैं तो निस्सी तोर पर किसान दान के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं उम्मिद करता हूं किसान बायों जानकारी पसंद आई होगी वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक सियर करें मिलते हैं नए वीडियो में धन्यवाद